मेरा सुधीर राज सिंग्जी आएं और जो हमारा वीड़ा प्यूपिल का जो कंसेप्ट है जिस पर हम पिछले साड़े चार महिने से मेहनत कर रहे हैं उस पर अपना प्रकास डालेंगे सुधीर राज सिंग्जी आगए धन्यवास काया जो कारेक्रम है हमारा Isp doable का होता है नोटा होता है अरे ऑड़न से समधित जो भी चीज़े हैं उनका यहां जिक्र होता है कि चर्छा होती है 10 एक तारीक और 15 तारीक हमारी fix है वैसे तो हम 365 दिन और पैदा होने से लेके मने तक सारा काम धम के अनुसारी करते हैं मगर धम और धमा का जानकारी ना होने की वैसे हमको पता नहीं चल पाता कि हम सारा काम धम के अनुसार कर रहे हैं हम कोई भी काम करें दुनिया में जब से हम पैदा होते हैं और जब से मर यहां जो संग है उसकी बात करेंगे क्योंकि बुद्ध धम और संग यह तीन सब्द ऐसे हैं जो आपको निरंतर भारत में लगातार सुनाई देते रहेंगे तब तक आप भारत में रहेंगे जब तक और दुनिया में भी जाएंगे तो यह आपका पीछा नहीं छोड़ेंगे बुद्ध और धम और संग भारत की पहचान है अगर भारत का कोई सिनोनिम है भारत का कोई अगर परियावाची सब्द है तो वो बुद्ध है अगर आप कहीं दुनिया में जाते हैं विदेश में जाते हैं और अगर आप अपने भारत के नाम को देश को भूल जाएं आपक एक मात्र विस्प गुरू है पुरी दुनिया में जो जाने है उन्होंने ही जो एक सब्द दिया उदिया संघ और संग सब्द बुद्ध के बाद ही existence में आया है, इससे पहले था रही है, किताबें आप ढून लेना, छान लेना, आपको संग नहीं मिलेगा कहीं, संग बुद्ध की property है, बुद्ध का copyright है, सिद्धत गौतम का जब बुद्ध बनने के बाद में, पहले जो लोग जुड़े तब से संग बनना सुरूआ है, उससे पहले संग नहीं होता था, उससे पहले संग होता था, दो बात है ध्यान लखना, संग जिसमें गय लगता है, बहुत बारिक सा अंतर है, संग जो है, जैसे हम कहते हैं संगत हो गई, या जो हम कहते हैं कि संगती में चला गया, ये संग स तो संघ कर देंगे तो इसका मतब है कि बुद्ध के वह Willés Emily दिक और जो लोगों को सिखाते थे वो जिन्होंने से ब्रत नियम ब्रत पना है कि वह पूरी जिन्दगी और जिन delay सिर्फ एक समय के खाना खाने पर वह भी पढ़ाने के बाद मेरत करेंगे तो खाना मिलेगा खाना खाएंगे और उस खाने के आधार पे पूरी जिंद्गी अपना देंगे लोगों को सिखाने के लिए पढ़ाने के लिए और लोगों की बुराई छुडाने के लिए और उनको इस जीवन में यह बताने के लिए कि जीवन क्या है यह सारा काम जो लोग करते थे और जहां वो रहते थे एक साथ उस एक साथ रहने के समू को संग बोरा करते थे और जब ये संग बनना सुरू हुआ तो संग के दुस्मन भी संग में बहुत तेजी से बढ़न लगे क्योंकि काम बहुत जबर्स था लोगों के कल्यान का था और जिन लोगों को लोगों का कल्यान नहीं करता करना चाहते हैं या लोगों को तोड़ना चाहते हैं या लोगों को बाट कर तोड़कर फाइदा उठाए या उनमें बुराईयां डालकर फाइदा कमाते हैं वो लोग स बहुत धिक हैं, तीन बुद्ध हैं, तीनों गुड़ों के अंदर हैं, मगर बुद्ध संग नायक नहीं हैं, कोई अगर ये कहता है कि बुद्ध संग नायक हैं, तो ये कलपना बाद में गड़ी गई हैं, क्योंकि संग का नायक संग ही होता है, दुनिया में ये पहला ऐसा सि हैं जबकि नायक के नायक ही नायक होता है जब तक सनग रहेगा उसका नायक रहेगा संग खतम हो जाएगा वाद खतम हो जाईगी ज रियो आ लगा जाता है कि बुद्ध उसके नायक रहे हैं तो यह बात कहीं किसी भी साहते नहीं मिलती कि बुद्ध उसके नायक रहे हैं बुद्ध उसके एक ऐसे ही टीचर रहे हैं कि जो जिन्होंने सुरुआत की और धम बनना सुरू हुआ संग बनना सुरू हुआ और उन्हों के सो साल वाद बुद्ध को करने के लिए पूरी कोशिश की गई तो बुद्धो कोखतम करने के liए या किसी संत ने के लिए तीन बातें हम такой जाती है और वह अभी भी की जा रही है चाहे वह डॉक्टरम वेटकर हैं चाहे आने वाले कोई भी लोग हैं या जो पहले लोग हैं क्या किया जाता है एक तो उनका रूप बिगड़ा जाता है उनके साहित्य का रूप बिगड़ा जाता है और उनको व्यक्ति में बदला जाता है बुद्ध के वारे में कोई नहीं जानता कि बुद्ध की सकल कैसी थी बुद्ध का रूप कैसा था बुद्द का रंग कैसा था बुद्द के कान कैसे थे तो उनके फोटों में बाल भी बना दी जबकि साहित यह कहता है कि मुझ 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 सेक्सक्राइब करें तो उनके सरीड का कोई बाल हिले ना क्योंकि ऐगर सरीर का बाल हिलेगा ध्यान करते समयं तो ध्यान टूट जाएगा और बुद्ध या अरत भी कुछ जितने होते थे वह इतना गेहन करते थे कि अगर साधना में उसको सारे बाल हटाने पड़े चोंकि 24 गंटे साधना में और अपने बाल को खत्म करते थे यहां सही अपनी आईब्रोगी अटा लेते थे पलकें भी अटा लेते थे क्योंकि बाल कोई भी होगा तर डिश्टर्ब करेगा इसलिए उनको मुंडा कहा जाता था मुंडे लोग कहा जाता था तो ये सारे मुंडे लोग जितने भी थे ये बुद्ध थे तो अगर बुद्ध मुंडे थे क्योंकि बुद्ध संग से अलग और बुद्ध का कोई अलग नियम नहीं है बुद्ध के वही नियम है जो संग के नियम है तो ऐसा कैसे हो सकता है कि बुद्ध अपने भिक्रों के लिए तो नियम ये रखें कि वो बाल नहीं रखेंगे और अपने लिए ये नियम रखें कि बाल रखेंगे फिर तो संग खतम ह फिट तो सымांता का नियम नहीं हो जाएगा, फिर तो बुद्ध बुद्ध नहीं रहेंगे, इसलिए जो कहानिया है — वो कहती है के वो मुंड़ा थे, और मुंड़ों के वारे में कैवार कहानी आती है तो फूर्टु Тогда में बगाडे गए, उनके माता इंचा दिखाया गया, मा की सारी की सारी उनका सर उचा करके साइद उनको नायक बनाने की कोशिश करके अलग से दिखाने के लिए कि यह नायक है अलग से दिखाने के लिए कलाकारों ने अपने भाव में आके अपनी एक तरसे के भक्ती में आके पांसो साल बाद भक्ती डबलब हो जाती है किसी महापर 84 उनके चिन्ड दिखाएगे जो कि थोड़े से 30 युक्ति में आते हैं और बुद्ध ने कभी अपने चिन्द्ड के वारे में अपने वारे में और बुद्ध जब बन गये या अपनी अपनी मान या प्रसंसा क्या करेंगे और आगर प्रसंसा करेंगे या अपने वहिति साहित में जो ग्छाल मील होती हैं, जो चीज़े होती हैं, हम उनको आख बन करके मान देवाला है भक्ती और भाव में और यह बिना सोचे, क्योंकि बिहार के जो लोग रहे हैं आज के समय के उस समय के मगद के लोग रहे हैं, मगद में आज भी दर्मियाने किस्म के लोग रहते हैं यानि कि कम हाइट के लोग रहते हैं और वहाँ तापमान जादा होता है तो काले रहते हैं और वहाँ गर्मी देती है इसलिए गोरी नसल होने का या गोरे लोग होने का वहाँ कोई चांस नहीं है और उनकी नाक भी मोटी होती है जैसी भारत के लोगों की होती है मगर जब किसी को खतम करना होता है किसी संत को खतम करना होता है क्योंकि देखा तो किसी ने है नहीं तो सारी कलपना है तो उसको कलपना में भक्ती में बहुत सुंदर बनाया जाता है और इतना सुन्दर बनाया जाता है कि बाकी सब उससे नीमन लगें, बाकी सब उससे छोटे लगें और भक्ती आगे बढ़े, भक्ती भावना आगे बढ़े और उसका सध्धान्त और उसकी जानकारी पीछे चली जाए फिर लोग ऐसी ऐसी कहानिया गड़ते हैं, ऐसी ऐसी गाने गड़ते हैं, ऐसी ऐसी बाते हैं और ऐसी ऐसी फोटो बनाते हैं कि व्यक्ती फोटो में, उसके गानों में, उसकी भावना में बह जाता है और संत की बात खतम हो जाती है इसलिए विपसना चली भार्स से इसलिए धंब चला गया भार्स से लोग भुल गए कि बुद्ध ने किया किया था और क्या उन्होंने सिखाय था यह जानकारी भारस से पूरी तरह से चली कई पर हमको भी नहीं मिलती अगर ये विपस्तना के थो नहीं मिलती इसलिए जब यहां को यह कहता है कि विपस्तना जरूर करें तो एक वार चले जाना चाहिए जाके देखना चाहिए कि बुद्धने क्या किया है साथ जीवन में समझ आ जाए और जीवन महा से आरम हो जाए और किसी ऐसे व्यक्ति के लि चीजें खतम कर देंगे या उन चीजों को बदल देंगे उनमें मिक्स कर देंगे अपनी बात मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद में उसको कहेंगे कि यह चीज ऐसी नहीं थी वैसी नहीं तो बुद्ध को सब तरब से खतम किया गया मिक्स किया गया उनके साहितने में उनके रूप रेखा बदल दी गई, उनकी बात है तो कोई बताता है नहीं है और जो बताता है वो बातें बदल के चमतकारी कर दी गई, ऐसी कर दी गई कि जो गले उतरती नहीं है, उनको समझाने में पूरी जिन्द की निकल जाती है, आप समझा नहीं सकते, तोंकि वो बदल वो सारी की सारी इसलिए बाते हैं क्योंकि समण से वमण बना दिया यानि कि जो एक व्यक्ति बुद्ध जो समण है और जिसका पूरा संग समण है उसको ये कह दिया कि वो वमण है और वमण को भी बाद में ब्रहमने में बदा और कह दिया उनसे केलवा भी दिया और शत्रिया के लिए उनको चछत्रिय केना सूर कर दिया उनके हाथ में ऐसा कर दिया जैसे धनुज मतलब उनको खतम करने का इतने तरीके बनाए किसा उन्होंने खुद कहा है कि मैं तो साधर्ण मनुस्य हूं और उनको गौड की उपाजी देने में लगे पड़े और यहां तक कि उनको अफ्तार भी घुशित कर दिया हाला कि अफ्तार का मैंने वीडियो बनाया आप देख सकत मतकार उनके ज्यांत के साथ जोड़ी कि buddh को बुद्की बातों से समझाना यह बड़ा मुस्किल हो गया हूँ जो लोग विपस्ता करते हैं वो तो समझ जाते कि बुद्ध कि और यह बहुत बड़ा जगड़ा चला है धानकि क्योंकि जब हम कहते हैं कि बावा साब ने साइंटिफिक बुद्ध बताएं हैं और किताबों में चमतकारिक बुद्ध होता है तो आदमी कन्फुज हो जाता है कि बावा साब की मात माने या चमतकारिक बुद्ध की उन किताबों को माने जो किताब है बावा साब ने या किसी ऐसे व्यक्ति ने लिखी नहीं है जो जानकार है और जो उन्होंने लिखी है जो हम लोगों को बुद्ध को खतम करना चायते हैं और यहां तक कि जो उनकी गौतम चरिया थी गौतम जहां भी सब्द गो लगता है इसका मतलब गौतम से आता है गौतम चरिया का मतलब है कि गौ जहां सबस्द आता है, महां गौतं और पहलों का जानवर है, यहां का नहीं गौतंชरिया को उन्होंने पूरी दाता से गौचर कर दिया और उनके पद दिखा पद दिखड़ कर दिया, यानि पद दिखा वो था कि जो उनका रास्ता है उसको देखना है पद दिखा का मतलब होता है पदों के देखना यानि कि उनके जो पद हैं जो उन्होंने बोले हैं उन पदों को देखना और पद को बदल दिया पैर से और पैर से कह दिया कि पैरों को देखो तो लोग पैर भ जो संग को खतम करने के काम तब किये गए थे, वो संग को खतम करने के काम हमेसा किये जाएंगे, जब भी आप संग बनाओगे, क्योंकि आप संग बना रहे हो, तो आपको ये ध्यार लखना चाहिए, कि यहाँ जो लोग आएंगे, कुछ यहाँ धन इखटा करने आएंगे, त कि संग में कुछ लोग आते थे तो खाना खाने के लिए आते थे उनको खाने में उनको लगता था कि यहां खाना आसानी से मिल जाएगा इसलिए वह धम सीखने नहीं आते थे वह खाना खाने के लिए यहां जितने लोग आएंगे वह जनबल चाहेंगे यानि उनको यह भी आये थे जब एक व्यक्ति खुद बुद्ध का सगा भाई संग के जनबल को पांसो भिक्तों को तोड़कर ले गया अपने साथ तो जनबल से साब्धान है क्योंकि यहां लोगों को फुसलाए जाएगा बहला जाएगा आप संग बना रहे हो तो संग में यह प्रक्रियाए उस समय पीचली थी अब भी चली थी इनकी साब्धानी उस समय बता थी आपको वहसकी साब्धानी में बता रहा ह आइये ना सोचें कि संग में सब लोग एक से होते हैं तो जान का ही लें, बदद कर सकते हैं आप उनकी, यहां जो लोग आएंगे वो प्रसद्धी के लिए आएंगे क्यांकि भिक्व के संग में बुद्ध के संग में लोग इसलिए प्रसद्धी पाने आते थे कि भंतों को बड़ा सम्मान मिलता था मान मिलता था प्रसद्धी मिलती थी उनको लोग नमस्कार करते थे, उनकी जट करते थे, तो यहां लोग, बहुत सारे लोग ऐसे आएंगे, कि वो यहां प्रिशिद्धी पाने के लिए आएंगे, जो उस समय के जो लोग थे, वो मान सम्मान के लिए, उसमें सामिल होगे, कि हमें कहीं जट नहीं मिलती, तो उन्ह कि यहां नेतत के लिए आएंगे उनको नेतत मेंने तो करने के लिए ताकि नेतत तो पॉरिति आद्यों करेंगेश करेंगे सार्य नेतत अपने perimeter cũng करने हूंगे वह एजंडे मना कोशन करेंगे और लागु नहीं होंगे तो वो क्या करेंगे? यहां आके वो पूरी पूरी गंदगी यहां संग में डालेंगे और संग में उटी सीधी हटत करके चले जाएंगे. इन ऐसे लोगों की बुद्ध ने साफ साफ पैचान बताई है, वो लोग क्या करते हैं? वो धमन का कोई काम नहीं करते, वो संग का सब को समानता है संग को नियम है कि सब बोल सकते हैं संग का नियम है कि सब क्यों अपनी बात रखी जा सकती है संग का नियम है कि सारे नियम सब के बरावर हैं और संग का नियम है कि सब को बरावर का अधिकार है तो वैसे लोग उनकी पहचान रखना जो संग के अधिकारों का तो इस्तमाल करेगा? मगर संग की जुम्मेदारियों से बागेगा? वो संग में काम नहीं करेगा? वो आते ही यहाँ पर बहुत ज्यादा शोर मचाएगा. मुझे यह अधिका चाहिए, मुझे वह अधिका चाहिए. देखो संग में ऐसा होता है. अरे ये काय का संग है जब इसमानता नहीं है मुझे बोलने नहीं दिये किया मुझे ये काम कुछ नहीं करेगा जुम्मधारी कुछ नहीं लेगा और संग का अगर आपने कोई काम उसको दे दिया तो तीसे दिन दिखाई नहीं देगा और जब उसकी बात नहीं बनेगी तो य औरे यहां तो एक ही आदमी बहुत बोलता है यहां तो चार आदमी बहुत बोलते हैं यहां तो आठी आदमी बहुत हैं यहां तो हमारी बास सुनी नहीं जाती है यह तो व्यक्तिकत हो गया यह तो ऐसा हो गया यहां तो सारा का सारा सिस्टम बड़ा खराब है यहां तो कोई आदमी की इजत नहीं है संग में संग की इजत से बड़ी किसी की इजत नहीं होती ऐसी ऐसी बातें करकर वो संग को तोड़ने और भ्रम करके और निकल जाएंगे उनका ध्यान रखिए कि कौन तेजी से आयार, कौन तेजी से निकल गया, क्योंकि ठहरेगा वही जो संग में काम करेगा, और जो काम करेगा वो समझ जाता है कि बोलने में काम नहीं है, काम करने में काम है, संग में, बुद्ध के संग में बहुत लोग आए और बहुत लोग ग बाते हैं अगर हम इखटे रहेंगे तो हम बचेंगे अगर हम इखटे नहीं रहेंगे तो हम मारे जाएंगे वो लोग तस से मसनी हुए उन लोगों की वैसे आज हम जिंदा हैं उन लोगों की वैसे आज भारत के अंदर बुद्ध का नाम है उन लोगों की वैसे आज भारत ब आ सकते हैं खाली विपस्था करने के लिए क्या धम का दने धम में विपस्था बहुत जरूरी है ठहरा बहुत आता है उससे जानतारी बहुत होती है व्यक्ति यहां डॉक्टर यूवी सिंग जैसा भी हो सकता है कि अगर जो काम दे दिया तो काम कर लिया नहीं तो चुप तो सकती नहीं होगी यहां वो जू जो लोग जो थोड़ा टस्मस होके आ रहे हैं वो अपने आपको नापे कि खटे होना है अलग लग तरीक से कहा है किसी ने कहा है कि और्गनाइज होना है किसी ने कहा है कि संग में जाना है किसी ने कहा है कि संगत करनी है सब तो उसके कुछ जुम्मेदारियां मी होती हैं खाली उसके अधिकार नहीं होते हैं यहां संग में जो आदमी आता है उसे पहले दिन में सारे अधिकार मिल जाते हैं तो पहले दिन में सारी जुम्मेदारी भी तो मिलती हैं जो लोग पहले से काम करने हैं जो लोग पहले से 6 महाइने से लगे हुए है तो उनकी उमर शेह महाँ है और कोई व्यक्ति अगर आज ही यहां है तो वह उनसे सचास है उमर का का diet तो उनको जश्येंखक ब्रॉष्ब हुएं उनको इठाए के लिए इनतियार करना पड़ेगा पहले दिन सए अगर आप यहां सारे अधिकार का इस्त्माल करोगे तो पहले दिन सए आपको सारी जुम्मधारियों का विद् обыч कार है घौछ को भी मिलेगी आपको प्यार बच्छे बच्च भी जाएंगे क्योंकि जिद्ध है जिंदा रहने की अगर जुड़ेंगे तो जिद्धा रहेंगे गले में तलवार सारी हम बारवार बताते हैं सबी लोग बताते हैं कि हमारे पास समय नहीं हमको जुड़ना है जुड़ जाएंगे तो बच जाएंगे और अगर नहीं जुड़े तो बच न बात तु तो तुम्छ जोड़ जाना चाहिए और समझ में बात नहीं आती है तो मरने के लिए त्यार रहना चाहिए क्योंकि मौत उसी को नहीं कहती कि जब आपकी कुझ तलवार काथेगा मौत उसको भी कहते हैं जब आपके और अधिकार चले जाएगे जब आप बोल नहीं सकते जब वोट नहीं डाल सकते जब आप कुछ बन नहीं सकते जब पढ़े लिखे होने के बाप भूजूद भी आपको वह काम नहीं मिलेगा जो काम आपको पनिशमेंट में आपके सारे महापुरसों को दिया गया जो के सारे पूर्वजा को दिया गया जिसको जूता गाटना है वो जूता गाट हैगा जिसे चट्टिया उठानी है वो चट्टिया उठाएगा क्योंकि यही काम होते हैं उन लोगों के जो इखटे नहीं होते जो लोग इखटे हो जाते हैं वो बड़े-बड़े अफसरों में ब हुए का फायदा उठाया हम इतने निकम्य नारा थे कि हमको यह समझ में नहीं आई के खटा होना चाहिए इसलिए हम इखटे नहीं हुए अब तुम वही काम करना जो तुम्हारे दादार परदादा करते थे अब हमें माफी कर दो, हमारे बसकी धा नहीं, हम तो बड़े निकम में थे, कुछ लोगों ने हमसे कहा जरूर मगर हम समझे नहीं, हम तो अपने एगोर एहम में टकराते रहे, हम तो अपनी जुटी जट ढूनते रहे, संकी जट से ज़्यादा हमने बड़ी जट मानी, संक से बड़ा हमने अपने आपको खुद माना, अपने एंकार को हम संक से बड़ा ले आए, इसलिए हम कुछ नहीं कर पाए ऐसा बोल के जाना ऐसा वजिशत में लिखके जाना और अगर जुड़ के संग से तो बच्चों को शांस से कहना कि तुमारे जो बाप जादा थे संसाथ में डॉक्टर अंबेट्रों ने सम्विधान बनाया और हम तुम को बता के जा रहे हैं कि नहीं जुड़ेंगे तो नहीं जीतेंगे धन्यवाद वह बहुत बहुत शाद बहुत शाद बहुत थन्यवाद लोक्त कर दो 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 कर दो